भंडारा कुंधिया जीला वासियों के लिए खुश खबर है अब आपका मन पसंद चैनल बीएस क्राइम इडिया नियूस अब आपके केबल नेटवर्क पर जी हाँ अपने केबल नेटवर्क के सेन चैनल नंबर 13 पर उपलब्द है बीएस क्राइम इडिया नियूस पर खेल, राजनिती, क्राइम, साहित्य वा अन्य खबरे प्रकाशित की जाती है हमारे साथ जूटने के लिए तथा हमारे चैनल में खबरे विज्यापन आदि के लिए संपर्क करे 8669 1517 57 पर फ्लाई ओवर के नीचे पल्टी तेज रफ़तार कर हासे में तीन घायल लाखनी उडाल पूल के नीचे की घटना बुद्वार सुबा करीब साड़े ग्यारा बजी के दौरान शहर में फ्लाई ओवर के नीचे भंडनारा से साकोली के और जा रही तेज रफ़तार कार हाइवे के किनारे डिवाइडर पर चड़कर पलड गई इस घटना में एक वेकती गंभी रूप से घायल हो गया बाकी दो वेकती मामिली रूप से घायल हो गया गोंद्या जिले के आमगाउ निवासी अमृत किसान दिवाले उम्रत 50 वर्ष गंबी रुप से घायल विक्ति का नाम है जबकि वही के निवासी अनुज अगरवाल उम्रत 30 वर्ष और भरत ब्रुजलाल गायधने उसी के साथ ही घायलों के नाम है अनुज अगरवाल भरत गायधने और अमृत दिवाले टाटा टिया को कार क्रमांकर मेच 32 एजी 34 शुने 4 से भंडारा से साकोली के और तेजी से जा रहे थे कॉलम नंबर 51 और 52 के बीच अनियंतित होकर डिवाइड पर चड़ने से कार पल्टी हो गए गटना की सुचना पुलिस को दी गए गटना की सुचना मिलते ही लाखनी पुलिस थाने के सहायक पुलिस निरिख्षक आशिष चिलंगे गड़े काव हाईवे पुलिस सहायता के सहायक पुलिस निरिख्षक प्रमोत कुमार बगेले अपनी टीम के साथ मोके पर पहुचे पुलिस ने कार में फसे घायलों को नागरिकों की मदद से बहा निकाला और इलाज के लिए ग्रामिन अस्पताल पहुचाया अमरुद दिवाले को प्रात में कुपचा दिया गया और उनके कंधे और दाहीनी आग उपर चोट लगनी के कारण उन्हें जीला सामने अस्पताल में रेफर कर दिया गया। स्वच्छता से सम्रुधिके और जाने वाला महमंत्र देने वाले संत गाडगे बाबा की पुर्ण्यतिति के आउसर पर 20 दिसंबर को गुरुदेव सेवा मंडल गनिशपूर के अंतरगर ग्राम स्वच्छता अभियान चलाये गया जिसमें युवाओ और सामाजिक कार्यकर स्वच्छता अभियान को सफलता पुर्वक पूरा किया इस आयोजन को गाव के लोगोंने अच्छी प्रतिक्रियति इस उसर पर नामदेव आवरकर, हिवराजहरडे, सुड़ेश्टाकुरे, रिदेश्वा थोटे, गायधनी गुरुजी, पंकच भुंगाडे, पंकर देवे, गौरव, सोनकुष्रे, गजानन मेहर, विद्या मेहर उपस्तित थे। इस उस जन प्रतिनीदियों द्वारा ध्यान नहीं देते हुए, सडक, नाली के निर्मान की और अधिक ध्यान दिया जाता है। गमदाम में बड़े शहरों में जाने आने के लिए रेल्वे की आसान एवं सस्ता सादन है। शेत्र के नागरी को द्वारा अनेक दिनों से मांग की जारी है। लेकिन जन प्रतिनीदियों की अंदेखी के कारण यह मांग पूर्ण नहीं हुई है। ट्रेन शुरू नहीं होने से प्रति दिन सफर करने वाले एवं दूर दराज के गाउ में काम पर जाने वाली यात्यों को आसुविता हो रही है। जन प्रतिनीदी एवं रेलवे प्रशाशन को अनेकों बार निवेतन दिये गए थे लेकिन अब तक संतुष्टी पुर्वक जवाब प्राप्त नहीं हुआ है। मतदाताओं को EVM और VVPAT मशीनों के प्रशिक्षन प्रसार, प्रचार और जन जागरुकता के लिए भंडारा जिले के 60 तुमसर, 61 भंडारा और 62 साकोली विधान सबक्षेत्रों में EVM प्रदर्शन केंडर और मोबाइल प्रदर्शन व्यान स्तापित किये गए है। इसका शुभारम उपजिल अधिकारी श्रीपती मोरे ने मोबाइल प्रदर्शन व्यान को हारी छणी दिखा कर किया। इसका श्रीपती मोबाइल प्रदर्शन व्यान जन जागरुकता अभियान की अनुसुचित शहर, बाजार, सरकारी कारे लेयो, ग्राम पंचेत कारे लेयो, सबस्तालो, आदिस थानों पर मोबाइल व्यान के माद्यम से EVM और वीवी पैट मशिन का प्रदर्शन करने और दाताओं को वोट देने के लिए 31 परवरी 2024 तक EVM जागरुकता अभियान चलाया चाहेगा, तदनुसार जिले के मतद दाताओं को इसका लाब उठाना चाहिए, ऐसी अपेल, जिला अधिकारी योगेश कुंबेजकर, एवं जिला निर्वाचन अधिकारी भंडारा ने किया पिछले एक देड़ वर्षे से मौसम विभाग के ओसे मौसम की अचुग जानकरी देने वाला ताप मापक सयंत्र लगाने का प्रयास किया जा रहा है, इसे अब जल्दी सफलता मिलने के उमिद की जा रही है, बताया जा रहा है कि अब काम शुरू कर दिया गया है, शेहर के यही कारण है कि भंडारा के ताप मान के लिए नागपूर के संभाग के मौसम विभाग पर मिर्भर रहना पड़ता है, बंडारा का ताप मान कितना है, इसकी जानकरी के लिए नागपूर के मौसम विभाग से पुछताच कर काम चलाना पड़ता है, दुसरी और जिलों की तापमान सुची में भंडारा का कही भी उलेक नहीं होता। पुरेवी दर्ब में भंडारा एक मात ऐसा जिला है जहां जिला स्तर पर ताप मापक सेयंत नहीं है। लेकिन अगले दो मेने के बाद ये स्थिती बदलने वाली है। पुलिस सुची में भंडारा के बड़ी बेटी चोटी बहन को दो पैर के दोरा निवासी मकान के तरवासे में ताला लगा कर स्कूल में छोड़ने गई थी। इस दोरान अग्यातों ने निवासी मकान में परिजन नहीं होने का गैलाप उठा कर मकान के दरवासे का ताला तोड़कर मकान में रखी लोहे के अलमारी से कुल 64,500 रुपयों के सोने चांडी के गहनों की चोड़ी की। हाला कि छोटी बहन को स्कूल में छोड़कर कुछ समय बादखर पहुची बड़ी बेटी को मकान के दरवासे का ताला तूटा नजर आया। इस दौरान मकान में प्रविश करने पर मकान में रखे वीबिन्न सामकरी फेकी हुई नजर आई जबकि लोहे के अलमारी भी खुली हुई नजर आई इस दौरान पिडिता की बेटी ने अग्यातो द्वारा मकान में सेनमारी कर चोड़ी का संधिय लेकर तुरंट मोबाइल फोन से घटना की जानकारी पीडित महिला को दी। इस मामले की आगे की जाश शुरू की गई है। आलोरा ग्राम निवासी मालन फत्तु मेश्राम उम्रह साथ वर्ष के खिलाब पुलिस ने कारवाई कर कुल पाच लिटर महुवा शराब जबतकी गई। वही पावनी पुलिस ने आजकाव निवासी पपु मानिक बाव ने उम्रह 33 वर्ष पर कारवाई कर उसके पास से 10 लिटर देशी शराब जबतकी गई। सभी कारवाईयों में पुलिस ने कुल 3620 रुबे का माल जबतक किया है। सदन की अउमानना के मामले में लोस अध्यक्ष ओमबिडाल ने सी थॉमस और ए मारित को 17 के 6 अधि के लिए लोगसबा से निलंबित कर दिया है। अब संसत के दोनों सदनों के विपक्ष के निलंबित सदस्तों की संखा 143 हो गई है। मराठा नेता मनोजरंगे पाटिल ने कहा कि जब तक उनके समाज को आरक्षन नहीं मिलता तब तक राज्य में चुनाओं नहीं होंगे। उनके इस बयान से अब राजनितिक माहल भी गर्म होने की संभावना है। संसत परिसर में टीम सी सदस्ते कलान बैनर जी की ओर से की गई उपराश्टरपती जगदिर धनकड की मीमिक्री करने की घटना को बिजेपी ने अपना हतियार बना लिया है। महाराश्टर में विपक्षी दलों की विधायकों ने 140 से अधिक संसदों के निलंबन के विरोध में बुद्वार को अपनी बाहा परकाली पट्टी बांधी। बंगाल की सीया ममता बैनर जी ने कॉंग्रेस को एक और सुझाव दिया है। अमेरिका के कोलेराडो राज्य के सुप्रिम कोट ने पुर्वर राश्टरपदी डोनल्ड ट्रम्प को अमेरिकी सम्विधान की विद्रोह संबंदी धारा के तहत वाइट हाउस के लिए अयोग्य गुशित कर दिया है। खेल रतने के लिए चुना गया यह भारत का सर्वोचर खेल सनमान है। नोख्री के बतले जमिन घोटाले में आरजडी प्रमुक और बिहार के पुर्वर सीम लालू प्रसाद यादा और उनके बेटे वर राज्य के डिप्टी सीम तेजस्वी यादाओ को ईडी ने समन भेजकर पूछताच के लिए ईडी मुख्याले बुलाया। पुलिस ने शराब बेशने वालों के खिलाफ कारवाई करते हुए पुलिस ने शराब पी कर यादा यादबाधित करने वाले वाहन चालों के खिलाफ कारवाई की देवाडी निवासी अमित सुरेश 12 सुरे उम्र 20 वर्ष वस साहिल कादर शेख ने अपना तिपईया वाहन सडक के बिचो बिच खड़ा कर यादा यादबाधित कर दिया अपनी पतनी आशान नेवरा उम्र 30 वर्ष के गला घोट कर हत्या कर दी इसके बाद उसने जहर पी कर आत्मा हत्या करने की कोशिश की उसे गोंधिया के केटियस जिला सामने अस्पताल में भरती कराया गया देवरी ठाने के तहत वाड क्रमंक चवदा निवासी देविंद्र तराचन तवाड उम्र 38 वर्ष अपनी मोटर साइकल से जा रहे थे इसी दोरां दोपया वाहन के चालक ने अपने दोपया वाहन से तेज रफटार मोटर साइकल को टकर मार दी जिसमें देविंद्र घायल हो गया फिर्यादी की शिकायत पर देवरी पुलिस ने मामलाद दर्च किया हताशा में जहर खाने वाले भंडारा जिले की परसोडी निवासी चंदरभान उम्र 36 वर्ष गी उपचार के दोर अन्बुत्ती हो गई शोहर पुलिस ने अकस्मित मुत्त्यू का मामलाद दर्च किया रावनवाडी थाने के तहट कोड़नी निवासी फिर्यादी धनेंद्र मेश्राम उम्र 22 वर्ष के बकरी पालन केंद्र से अग्यात वेक्ती ने बकरा चुरा लिया फिर्यादी की शिकायत पर रावनवाडी पुलिस ने मामलाद दर्च किया तिरोडा थाने के तहट गोड मोहाडी निवासी फिर्यादी शेक असलम शेक अयूब गटको नोज उम्र 32 वर्ष ने अपनी मोटर साइकल शहिद मिश्रा स्कूल तिरोडा के आगे रोड के बाजू में खड़ी की थी अग्यत वेक्ती ने उसे चुरा लिया फिर्यादी की शिकायत पर तिरोडा पुलिस ने मामला दर्श किया आदी के लिए संपर्क करे 8669151757 पर